और ये देखिए आप, बूट कैरिंग कैपेसिटी इसकी इतनी बेमिसाल है कि इसमें आप देख सकते हैं दर्जनों केले और लौकी सारी सब्जियां रखी हुई हैं। उसके बाद भी अभी काफ़ी जगह है इसमें। बात है, जैसे ऑनर ने अभी आपको बताया, पेट्रोल शतक मार चुका है दोस्तों, और माइलेज अच्छा होना आज के ज़माने में बहुत ज़रूरी जी।
गाड़ी पार्किंग में ही खड़ी थी तो उस पर बंदर कूद गया, तो बंदर के कूदने की वजह से वो उसका हाल हो गया।
अच्छा, बंदर कूद गया
तो सेफ्टी तो आप इसी से देख लीजिए।
वो। नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज हमारे पास है Dzire दो हज़ार बाईस model we x आई है ये, और आज इसके बारे में बातें करेंगे खूब सारी, इसके सारे फीचर्स वगैरह भी आपको हम दिखाएंगे। सबसे पहले मिलते हैं इस गाड़ी के ऑनर से। आइए भैया, बहुत बहुत स्वागत है आपका चैनल पे।
सर नमस्कार।
और भैया कब ली थी ये वाली?
सर ये फरवरी में मैंने गाड़ी ली है,
ये तो सर्विस तो अभी कोई हुई नहीं होगी।
सर्विस हो गई है सर, एक सर्विस वो तो फर्स्ट सर्विस तो फ्री रहती, तीन सर्विस फ्री रहती है, जिसमें थर्ड सर्विस में ही मारुति मोबिल वगैरह चेंज करती है।
एक हाँ हाँ हम्म हम्म
पहली दो सर्विस तो बस जेन्युइन जो इसके चेकअप्स होते हैं, ब्रेक शू वगैरह ये सब चेक करती है और ऑयल फिल्टर वगैरह चेक करती है, मगर कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
हम्म हम्म अच्छा अच्छा, तो मतलब संतुष्ट हैं आप कुल मिला जुला कर?
हाँ संतुष्ट है सर, बेस्ट प्राइस है, लो बजट में बहुत बेहतरीन गाड़ी है, तो संतुष्ट तो हैं सर।
हम्म हम्म अच्छा अच्छा। और चलाने वलाने में पेट्रोल इंजन से वन पॉइंट टू लीटर से कोई शिकायत इससे?
नहीं सर शिकायत नहीं है, पिकअप बहुत अच्छा है, क्योंकि पेट्रोल इंजन है तो पिकअप वैसे ही बेहतरीन रहेगा, लेकिन इसका पिकअप बहुत अच्छा है।
हाँ हम्म और सबसे बड़ा सवाल जो हमारे व्यूअर्स का रहता है और सबके मन में रहता है, कितना देती है ये?
सर ये लगभग जो है अट्ठारह का दे देती है, अट्ठारह प्लस का ही देती है एवरेज।
ये आप सिटी का बता रहे हैं, हाईवे का?
नहीं सर ये मैं आपको सिटी का भी बता दे रहा हूँ, सिटी भी अट्ठारह देती है और हाईवे पे ट्वेंटी दे देती है।
अच्छा, हाईवे पे ट्वेंटी तक आप निकाल रहे हैं।
जी हाँ।
तो सेफ्टी वगैरह का क्या रहता है, क्योंकि आ, सबको पता है मारुति की गाड़ियां जो हैं सेफ्टी के लिए तो कम से कम नहीं जानी जाती हैं।
हाँ सर इसको थ्री स्टार मिला है सेफ्टी पे, थ्री स्टार रेटिंग है, बट मारुति है तो ये सब फाइबर है तो थोड़ा कमी तो है इसमें, बट ओवरऑल देखा जाए तो अच्छी कार है।
हम्म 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 हम्म। मैं भी देख रहा हूँ थोड़ा सा वहाँ पे कहीं मुझे भी दबा दबा सा दिख रहा है रूफ पे वो।
ऊपर हाँ वो जो है कि यहाँ पे गाड़ी पार्किंग में ही खड़ी थी तो उस पर बंदर कूद गया, तो बंदर के कूदने की वजह से वो उसका हाल हो गया।
जी। अच्छा, बंदर कूद गया
तो सेफ्टी तो आप इसी से देख लीजिए।
वो। बिल्कुल सही बात है। और अभी तक कोई पार्ट वगैरह कुछ ऐसा चेंज हुआ है क्या कि जिससे पता चले कि क्या कॉस्ट वगैरह?
नहीं नहीं अभी अभी कोई पार्ट चेंज नहीं हुआ है, लेकिन मतलब और भी मेरे दोस्तों ने ये गाड़ी ली है तो उनका कहना है कि तीन से साढ़े तीन हज़ार रुपये का इसका सर्विस कॉस्ट आती है, जो बहुत ज़्यादा नहीं है कोई।
हम्म हम्म यही इसका सर्विस कॉस्ट। नहीं नहीं, वो तो कोई खास नहीं है सर्विस कॉस्ट। मुझे लगता है कि रॉयल इनफील्ड की अगर कोई बढ़िया मोटरसाइकिल हो तो वो भी <laughs> इतना।
हाँ वो भी इतना सर्विस कॉस्ट दे देगी, सही बात।
हाँ, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं यही रीज़न होगा, मेंटेनेंस लो और हाई माइलेज।
हाँ मेंटेनेंस लो है, हाई माइलेज है और इन बजट कार है, तो इन सब के नतीजे ये हैं कि ये कार बहुत बिकती है स्विफ्ट Dzire.
हम्म
सेकेंड हैंड भी लेने जाएंगे तो भी इसका मार्केट बहुत अच्छा है और रीसेल वैल्यू इसकी बहुत अच्छी है, जिसकी वजह से इसको लोग मतलब मिडिल क्लास लोगों की एक सोच रहती है, भले वो दस साल तक बेचे ना, लेकिन वो रीसेल वैल्यू पे बहुत ध्यान देते हैं।
वो तो है, वो तो है, बिल्कुल। हम्म
तो उस हिसाब से इसको देखा जाए तो बहुत बेहतरीन गाड़ी।
हाँ सही कहा आपने, मारुति की गाड़ियाँ कहीं ना कहीं इसीलिए ज़्यादा बिकती हैं कि रीसेल वैल्यू भी इनकी अच्छी होती है और हाई माइलेज तो रहता ही है।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
एक सवाल और आया मेरे मन में कि अ, क्या ऑन रोड प्राइस पड़ी थी इसकी?
सर इसकी लगभग जो है सात लाख रुपए पड़ी, सात साढ़े सात लाख।
तो इस बजट में कोई और गाड़ी आपने नहीं देखी जैसे Hyundai Aura या फिर टाटा टिगोर वगैरह?
सर देखी है, मगर उसका माइलेज वगैरह का थोड़ा इशू है और थोड़ा मारुति,
मतलब मुझ मैं कह सकता हूँ कि मेन रीज़न आपका डिज़ायर लेने का माइलेज है।
हाँ मेन इसका माइलेज ही है, बाकी और भी गाड़ियाँ हैं तो।
नहीं तो सही भी है दोस्तों, महंगाई का ज़माना है, पेट्रोल सौ के पार है और माइलेज अगर अच्छा ना दे तो भाई आ, किसी के लिए अच्छी बात नहीं है। सही बात है, जैसे ऑनर ने अभी आपको बताया, आ, पेट्रोल शतक मार चुका है दोस्तों और माइलेज अच्छा होना आज के ज़माने में बहुत ज़रूरी। दोस्तों ये है Dzire V X I petrol है, जहाँ की अब डीजल में तो आती भी नहीं है, सिर्फ पेट्रोल ही आता है इसमें। और इसकी हेडलाइट्स वगैरह आप देखिए, यहाँ पे कोई एल ई डी लाइट नहीं है, सब कुछ हैलोजन है ऊपर से नीचे तक। इंडिकेटर हो, फॉग लैंप हो या फिर मेन जो बीम है वो हो। और एक खासियत यहाँ पे अच्छी लगी मुझे कि ये जो इंडिकेटर है वो फेंडर पे ना दे करके ओ आर वी एम पे आ जाता है और we x I variant होने की वजह से ही। हालांकि अलॉय व्हील आपको नहीं मिलेगा, स्टील रिम ही मिलेंगे व्हील कैप्स के साथ। और टायर साइज़ में देखने की कोशिश कर रहा हूँ, और one sixty five eighty R fourteen inches के यहाँ पे स्टील व्हील मिलते हैं। और फ्रंट में आपको डिस्क मिलता है और rear I believe yes rear में ड्रम ब्रेक्स हैं और टायर साइज सेम है। ये फ्यूल कैप है इसके नीचे और वहाँ से आप पेट्रोल भर पाते हैं इसमें। और ये Dzire की बैजिंग, सुजुकी का लोगो शाइनी शाइनी, और कुछ इस तरह से दिखती है पीछे से। सबको पता है, आ, बड़ी ही फेवरेट कार है इंडिया में। टैक्सी ड्राइवर्स भी काफ़ी पसंद करते हैं इसे। और जैसा कि ऑनर ने अभी बताया, उसका मेन रीज़न है माइलेज। ऊपर एंटीना है कुछ इस तरह का, और ये इसका high mounted stop lamp. Boot अभी आपको खोल के दिखाते हैं बूट स्पेस। और ये देखिए आप, बूट कैरिंग कैपेसिटी इसकी इतनी बेमिसाल है कि इसमें आप देख सकते हैं दर्जनों केले और लौकी सारी सब्जियां रखी हुई हैं। उसके बाद भी अभी काफ़ी जगह इसमें खाली है और एक लाइट भी मिल जाता है आपको, तो रात में अगर आपको निकालना है कोई सामान अपनी गाड़ी से तो आप आराम से निकाल सकते हैं। और ऐसे ऐसे आप बंद कर दीजिए। अब आइए गाड़ी के अंदर चलते हैं दोस्तों।
तो ड्राइवर साइड आपको डोर पे विंडो के कंट्रोल्स, मिरर के controls, lock unlock, central locking का, और ये साइड मिरर्स के कंट्रोल आपको मिल जाते हैं यहाँ पे। चलिए बैठते हैं। तो ये है इसका स्टीयरिंग व्हील, कुछ हल्का सा फ्लैट बॉटम सा आता है और इस पर कुछ कंट्रोल्स हैं। ये वॉल्यूम के कंट्रोल्स, कुछ मोड वगैरह आप सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से प्ले पॉज भी कर सकते हैं अपना म्यूज़िक। और आप यहाँ देखिए इसका जो कॉल वगैरह के लिए कंट्रोल्स हैं, ब्लूटूथ पेयरिंग के लिए। और ये देखिए आप इधर हेडलाइट के कंट्रोल्स हैं, इधर वाइपर के हैं, और क्रूज़ कंट्रोल वगैरह आप यहाँ एक्सपेक्ट मत करिए दोस्तों। और ये है इसकी एम I D. चलिए यहाँ पे कुछ ब्राउज़ करने की कोशिश करते हैं। तो ये यहाँ पे दो ट्रिप मीटर्स हैं और ऑडोमीटर है, आप देख सकते हैं दो ट्रिप मीटर्स हैं और ऑडोमीटर यहाँ पे आप देख सकते हैं। आठ हज़ार के आठ हज़ार दो सौ तीस किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है। एक साइड में आपको टैकोमीटर मिल जाता है, दूसरी साइड में आपको स्पीडोमीटर है, और ऊपर आपको यहाँ पे क्लॉक भी मिल जाती है एक डिजिटल। एवरेज फ्यूल इकोनॉमी आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे अठारह का मिल रहा है अभी फ़िलहाल, अठारह पॉइंट वन का लोकल गांव में चलने पे, तो काफ़ी अच्छा माना जाएगा ये। और हाफ टैंक से थोड़ा सा ज़्यादा है तो यहाँ पे दो सौ चौवन का रेंज बता रहा है ये, तो काफ़ी अच्छा माइलेज है मेरे हिसाब से। अठारह पॉइंट वन गांव के रोड्स पे अच्छा माइलेज माना जाएगा। और ये है इसका म्यूजिक सिस्टम, ये इसमें ब्लूटूथ आपको मिल जाता है और कुछ इस तरह से बटन्स वाला है ये। सीडी प्लेयर भी है, इस ज़माने में हालांकि कोई प्ले नहीं करता है। और ये एसी के कंट्रोल्स हैं, पूरा मैनुअल है सिस्टम यहाँ पे। और एक ऑक्स और यू एस बी वाला इनपुट, और एक ही बारह वोल्ट का प्लग। और ये मैनुअल गियर बॉक्स पाँच स्पीड वाला, ये इसका हैंड ब्रेक है। और सीट्स वगैरह की अगर बात करें यार तो सही कह रहे थे भाई साहब, कंफर्टेबल तो है, हालांकि एक हैंड रेस्ट मिसिंग है यहाँ पे। और ये आप देखेंगे पीछे की तरफ बारह वोल्ट का एक सॉकेट यहाँ भी मिल जाता है। और रियर एसी वेंट्स भी हैं, अभी पीछे चल के दिखाते हैं। और आगे के एसी वेंट्स देख लीजिए पहले, कुछ इस तरह के मिलते हैं, चार एसी वेंट्स। ये ग्लव बॉक्स है, इसमें सामान भरा हुआ है, अच्छा खासा स्पेस है उसमें, कोई दिक्कत नहीं है। और स्पेस की दिक्कत है भी नहीं। चारों पावर विंडोज़ हैं और चारों का कंट्रोल भी आप देखा है अभी अपने। और यहाँ पे ऑटो ऑन ऑफ का कंट्रोल है, ये स्विच है। और ये हेडलाइट लेवलिंग के लिए है, आप देखिए इसे। और ये इसका I R V M है, जो कि manually adjustable I R V M मिलता है इसमें। और ये लाइट्स हैं, लाइट्स नहीं है, लाइट है, ओनली वन लाइट है। और ये ऐसे जलती है। और यहाँ पे एक मिरर मिल जाता है। और इस side I believe only ticket holder, yes.
और चलिए पीछे पीछे आपको एक एसी वेंट मिलता है, जैसे मैंने बताया छोटा सा, और इसकी स्पीड आप कम कर सकते हैं या बंद कर सकते हैं इसे। और ये कुछ ऐसा केबिन है इसका, अच्छा है, आ, कोई इसमें आपको दिक्कत नहीं होती है। दो लोग बैठे हैं अगर तो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, वैसे तीन भी बैठ सकते हैं। दो कप होल्डर्स मिलते हैं आर्म रेस्ट में, और ये काफ़ी अच्छा केबिन लगता है। कलर चूँकि बेज कलर है तो काफ़ी एरी एरी लगता है। उम्मीद करता हूँ कि maruti suzuki dzire की वीडियो, स्विफ्ट डिज़ायर कहने जा रहा था मैं, इतनी आदत लगी हुई है, पहले स्विफ्ट डिज़ायर के नाम से ही आती थी, बाद में मारुति ने इसे, सुजुकी ने, मारुति भी देखिए बार बार बोल रहा हूँ मैं, अब सिर्फ सुजुकी लिख के आ रहा है। सुजुकी Dzire की वीडियो आपको पसंद आई होगी और इसे आप लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। और तमाम वीडियोज़ हैं, फॉर्च्यूनर से लेके डिफेंडर तक और ट्रैक्टर से लेके सब कुछ है, तो आप जाइए देखिए, जो अच्छा लगे उस पर लाइक करिए, कमेंट करिए। और आप मुझसे अगर कुछ सवाल पूछना चाहते हैं या कोई सुझाव देना चाहते हैं किसी वीडियो के बारे में तो इंस्टाग्राम आईडी स्क्रीन पे है, आप यहाँ आइए और वहाँ पे आइए, मैं एक्टिव रहता हूँ। जो भी आपका सवाल होगा तुरंत रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे हम। तो अभी जल्दी मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
लाइक करिए इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए ऑल पे, और कमेंट सेक्शन में हमें बताइए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you.